अनुपमा के पेरो तले जमीन खिसक गई है अनुज ने वो कह दिया है जो शायद उसे कहना ही नहीं चाहिए था अनुज ने वो कह दिया है जिसकी कलपना भी अनुपमा ने नहीं की थी अनुज ने कहा है अनुपमा से कि जब रिष्टे में प्यार ही नहीं जब कोई रिष्टा ही नहीं तो एक छट के नीचे साथ रहकर फाइदा क्या है अब शो के आगे आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे अनुपमा को लगेगा अनुज की बातों से गहरा सद्मा और वहाँ दूसरी तरफ अनुज अनुपमा को लाकर डाइवॉर्स के पेपर्स देने वाला है अनुज अनुपमा के हातों में तलाग के पेपर्स देख जहां एक तरव बाबू जी अनुपमा अनुज का रिष्टा तूटता देखकर अनुपमा को इस हालत में देखकर काफी ज्यादा दुखी होंगे वहीं वनराज के सारा तमाशा इंजॉई कर रहा होगा वनराज हो रहा होगा मन ही मन खुश ये देखकर कि अनुपमा और अनुज दोनों का हो रहा है सेपरेशन वनराज हो रहा होगा खुश ये देखकर कि अनुज और अनुपमा एक दूसरे से अलग हो रहे हैं वनराज खुश हो रहा है ये सोच सोच कर कि अनुज ने अनुपमा को ठुकडा दिया है शो के आगे आने वाले ट्रैक में आप अनुज और अनुपमा के बीच का ये धेर सारा इमोशनल ड्रामा देखने वाले हैं इस एमोशनल ड्रामे से आप होंगे काफी ज्यादा अपसेट ये एमोशनल ड्रामा आपको भी काफी ज्यादा हैरान कर जाएगा आपको बता दें जब अनुज डाइबोर्स के पीपर्स लाकर अनुपमा के हाथ में रख देगा तो अनुपमा के पैरो तले जमीन खिसक जाएगी सोचा भी नहीं था अनुपमा ने ऐसा कि अनुज उस पर भरोसा नहीं करेगा उसे छोड़ देगा लेकिन क्या करें टीवी इंडुस्ट्री में आया है ये बड़ा तूफान होली ड्रामे के बाद भी अनुपमा को लगा था कि उसके और अनुच के रिष्टे को किसी की नजर नहीं लगेगी लेकिन नजर पूरी तरह से लग चुकी है माया जो आग लगा कर गई थी वो अब काफी ज्यादा फैल चुकी है डाइवार्स पेपर्स लेने के बाद अनुपमा क्या करती है देखना हुगा